दोस्तों ये लगबग 250 गिराम के आस्ताफ एक लौकी है और ये 8-9 आलू है और ये अधरक का टुगडा है दो प्याज है और 18-20 हरी मिर्ची है ये दाल चीनी के टुगडे है छोटे-छोटे और ये चार लौंग है हींग है गर्ब मसाला और अपने रोजवाले मसाले तलने के लिए तेल और पानी तो चलिए आज शुरू करते हैं लौकी की सबजी बनाना दोस्तों सबसे पहले इदर हम अपनी ये जो लौकी हमने इस तरह से काटी है रफली इस तरह से सबसे पहले हम अपने प्रेशर में बारिक बारिक काट लिया है अब वह मिसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे और हम इस प्याज को डार्क ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे जब तक हमारा इधर प्याज भुन रहा है तब तक हम इधर अपने आलू भी फ्राई कर लेंगे अब हम तेल में यह आलू हमने इस तरह से दोके रखे थे इनको फिराई करेंगे यह देखिए दोस्तों प्याज हमारा इस तरह से अभी लाइट ब्राउन हुआ है हमें इसको डार्क ब्राउन करना जैसे लिए कुरकुरा हो जाता प्याज उस तरह से हमको अपना यह प्याज क करना है उसके बाद फिर हम इसमें लौकी डाल देंगे यह हमारा प्याज डार्क ब्राउन हो गया है इस तरह से यह इस तरह से हमको ब्राउन करना है अब हम इसमें यह अपनी लौकी डाल देंगे और इसमें पानी डाल के हम इसको उबाल लेंगे थोड़ा सा इसमें नमक डालेंगे हलका सा और हम इसमें दो वीशी लाने तक इसको उबालेंगे तब तक हम अपने आलू फ्राइ करते हैं जब तक हमारी लौक की उबलती है दोस्तों यह हम आलू अपने एक दम से डार्क ब्राउन कर लेंगे जिस तरह से की गुलाब जामून होता है इस तरह से यह देखिए यह आलू का इस तरह का कलर सभी आलू को पर आजाएगा तब तक हमको यह से चला चला के तेज आज पर हमारा एक्स्ट्रा तेल था वो अब हम इसमें से निकाल देंगे क्योंकि आज की सब्जी यह बच्चों के लिए इस्पेसल सब्जी है लौकी की बच्चे खाते नहीं है लौकी तो रही तो मैं अपने घर में बच्चों के लिए बना रही थी तो मैंने सोचा क्यों ना आप यह लोकी की सबजी आप लोगों को कैसी लगी यह हम जीरा डाल देंगे इसमें गैस हमारी मीडियम रहेगी अब इसमें हिंग डाल देंगे अब अपना यह मसाले का पेस्स इसमें डाल दिया अब इसको भी हम low to medium गैस पर भूनेंगे यह जो हमारा सूखा मसाला था प्याज लेसन वग्यरा बो सब इस तरह से भून गया है अब हम इसमें अपने मसाले डालेंगे फल्दी पाउडर आदी चम्मस से भी कम है एक चम्मस धनिया पाउडर कलर के लिए लाल मिर्च पाउडर और नमक साद अनुसर और जैसा आप लोग मसाला खाते हो उसे साफ से अपना तीखा कम ज़्यादा कर सकते है और इसमें थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से भूनेंगे ये लौकी भी हमारी उबल चुकी है दोस्तों तो लौकी हमारी उबल के ठंडी हो गई है अब हम इ ज़्यादा है तो मेश भी कर सकते हैं यह देग दोस्तों यह हमारा मसाला अच्छी तरह से भून गया है और यह लौकी भी और पिस गई है तो यह अब हम लौकी इसमें डाल देंगे और कर दोस्तों आप लोग वी इसी तरह से लोकी की सबजी और यह जो हमारा लोकी का पानी है, जिसमें हमने लोकी उबाली थी, यही पानी हम इसमें डालकर अपनी सब्जी को गिरेवी वाली सब्जी बनाएंगे. अगर आप लोगों को जदा पतला या गाडा जैसा करना चाहें, आप लोग अपने अनुसार करें. यह हमारी सब्जी की करी बनके तयार है अब हम इसमें यह अपने आलू डाल देंगे यह देखिए आलू भी हमारे अच्छे से वैल हो गए है भुन करके तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा दोस्तों आप लोगों को आज किये मेरी लौकी की इस्पेशन सब्जी कैसी लगी आईए दोस्तों अपनी सब्जी को अब हम देख लेते हैं सब्जी हमारी बनके तयार है तो अब हम इसको सर्व करेंगे इसमें पहले थोड़े से अरे धनियों डालेंगे कमेंट बॉक्स में बताईएगा कि आप लोगों को आज किये लौकी आलो की सब्जी कैसी लगी जो की बच्चे पहचानी नहीं पाएंगे कि इसमें लौकी भी पड़ी है यह देखिए और यह निकलेगा आलू रसे में लौकी दिखेगा आलू है ना कन्फ्यूजन वाली लौकी की सब्जी बच्चों के लिए इस्पेशल तो हम सर्व करते हैं यह हमारी आज की लौकी की सब्जी बनकर के तयार है तो आप लोग भी बनाएं खाएं इंजॉय करें और कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप लोगों की आज की यह लौकी की सब्जी कैसी लगी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद